असलाम लेकूम मैं हूँ मिश्टरी यासरी कबाल और आप देख रहे हैं यासरी कबाल आनलाइन वर्क दोस्तों आज हम आपको बताएंगे नो इंची दुवार में 100 फुट में कितनी इंटे लगती है यानि के सैंकडे में कितनी इंटे लगती है और चार इंची दुवार 100 फुट में कितनी इंटे लगती है और नो इंची चुनाई का रिशू मसाले का क्या होना चाहिए और चार इंची का चुनाई का रिशू क्या होना चाहिए ठीक होगा तो वीडियो तफसील से देखे ताके आपको हर चीज की मालूमात अच्छे से मिल जाए चुनाई लगाने के दो तीन तरीके ठीक कुछ लोग आज कल लगा रहे हैं यानि के ये दरजड भी नहीं थिपरे और कसंड़ा वगारा भी नहीं लगा है ठीक है कहते हैं पलस्तर में कवरोज यानि के कुछ लाखे है पाकिस्तान में जैसे कॉइटा होगा जोब, लोरा लाई ठीक होगा ये इस तरह जो लाखे हैं उन में ऐसे चुनाई लग रहे हैं और लहौर यानिका पंजाब पूरे में कसंडा लगा के चुनाई लगाते हैं ठीक हो गया यह हमने ठेका लिया गाउं का काम है यह देखे कुछ दोर और है यह दोर और है लेकर एक इस्टिमेट मैं आपको बता देता हूं रेशु का और मसाला चुनाई में कितना होना मृँ आप अगर वो दो सूत़ हो चाहिए रशु अगर आपकी इंट एक सेज की है तो दो सूतर होना चाहिए ना दो एक सेज की नहीं है यह यह कुछ इन्हें थोड़ी बड़ी हो जाती इसो तर 2 सूतर कुछ इन्हें तो उसमें यादा मसाला आएगा जैसे के ये यादा आया हुआ है ठीकैं ये देखे कोने में दोस उतर है पहले जो इंट की गाड़ी आई है उसमें इंट बड़ी थी जो ये गाड़ी आई है इसका सैज छोटा है हमने मालक से कहा भी है पिए एक बटे से इंट लें और एक सैज की लें लेकन यो सप्लायर हैं वो ये चीज़ें कर जाते हैं तो आप भी एक सैज की इंट लगवाएं ताकि आपको ये मसाले के खर्चे का अजाफी खर्चा ना पड़ें दूसरी बात इसका मसाले का रिशू जो नोँची की दुवार उसका एक फाइफ यनि कि एक सीमट और पांच तगारी रेत की लगा हैं और इसकी तराई एक अफते तक करेंगे तो एक सिक्स का भी आप लगा सकते हैं अगर एक अफते तक लगतार तलाई करनी है ना मालक खुद सर पे है या उसका को अपना चोक को साले लगा हैं ढहाईं हैर चार अची का ठीक हो घाए मन फूर काम साले लगाएंगे त्राई इसकी दिन में तीन और तीन चार दफा पांच दफा लाजमी करें और इसका जो है सब ठीक है वीडियो तफसील से देखा करें ताके आपको हर चीज की अच्छे से समझा जाएं तो ये 9 एंची की जो हमारी कल्कुलेशन है इंट का सैज होएगा 9 एंची, 3 एंची और 4 एंची यानि कि 9 एंची उसकी लंबाई हैट 3 एंची चुड़ाई उसकी 4 एंची तो वो एक सेंकडे में 9 एंची की दोवार में 900 एंची लगेगी कितनी 900 एंची और 4 एंची में 4500 एंची लगेगी अगर आपकी एंची की हैट जैनि के 3 एंची से कम है पौने 3 एंची, 200 तर कम है तो वो तकरिबन 1000 में 1000 लगेगी अगर 3 एंची से आपकी एंची बड़ी है पहली बात तो तीन एंची से बड़ी सैज की इंट मिलती ही नहीं अगर बड़ी है तो वो यारांसो यानिके साड़े आठ सो सवा आठ सो याठ सो भी लग सकती लेकन रेगुलार जो इस्टीमेट है वो 900 का है यह देखें तुचनाई कसंडा और बुर्ष मार्क लगाएं ताके अच्छे करेशू भी बता दिया और इसका त्राई का त्रीका कभी भी भूकी चनाई ना लगवाएं क्योंकि इतना खर्चा करके आप भूकी चनाई लगवाएंगे तो उसका कोई फैदा नहीं जो कसंडा लगा के लगाई जाती है यानिका दरजी के अंदर मसाला अंदर तक जाता वह बाद में पलस्तर में अंदर तक नहीं जा सकता ठीक होगा तो इंट का भी सेलेक्शन करें एक भटे से ले एक सप्लार से ले और एक की कॉंपनी की इंट लें जो भी आपको फसान दे उसमें यह मसला होता है पि वह सैज में इतना यादा को खास फरक नहीं होता जब एक गाड़ी आप और ले लेंगे दूसरी गाड़ी और ले लेंगे रेट में भी फरक आएगा और उसमें सैज में भी फरक आएगा मसाल के तोर पर यह मैं पहले आपको बता रहा है यह जो गाड़ी आई है इसके जो हाइट है यानिक तीन एची पूरी है अभी यह जो चुना चुनाई के साथ मलाक लगा रहें उदर भी वही चुनाए के साथ लेकन मसाला यादा देना पड़ता है यह चीज़ों को मदे नजर लाजमी ही रखा करें ताकि आपको बाद में कुई मसाला बगरा ना बने तो जितना मसाला यादा देंगे आप उतनी आपकी चनाई कमजोर भी होती जाएगे आदमी सोचता है मैं एक एंची मसाला दो या पोनी अची दो वो चनाई काम याब ही नहीं है दो सुतर मसाला इंट को मजबूती के लिए दो सुतर बहुत ही मनासब है आप कहा है पर तीन सुतर आदियंची पॉनियंची वो चुनाई कमजोर होती जाएगी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें जो दोस्तों मारे चानल पर आएं वो चानल को सस्क्राइब करें बेल आइकन को दुबाग के आल पे कलिक्स करें मिलते हैं एक नेक्स वीडियो में दौाओ में याद रखिये गया अल्ला आफिस पाकिस्तान जिन्दा बाद